Hello friends, welcome to my YouTube channel Raz SK's Kitchen. आज हम बनाएंगे अरबी की बहुत ही टेस्टी और मसालेदार सब्जी। सब्जी बनाने के लिए मैंने 400 ग्राम अरबी ली है। अरबी का छिलका निकालने से पहले हम हाथों पर ऑयल लगा लेंगे। तेल लगाने से अरबी को छीलने और काटने के बाद इचिंग नहीं होगी। अब हम चाकू से अरबी को छील लेंगे। और ये देखिए, मैंने सारी अरबी को छील लिया है। इसे हम पानी से 2 से 3 बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हम इसे कट करेंगे। मैं अरबी को लंबाई में कट कर रही हूँ, आप इसे गोल भी कट कर सकते हैं। इसी तरह हम सारी अरबी को कट कर लेंगे। और इसके बाद हम अरबी को कॉटन के कपड़े पर डालकर पोंछ लेंगे। हम कढ़ाई में 1.5 बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल को अच्छे से गर्म करने से सरसों के तेल का तीखापन कम हो जाएगा। आप कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें कटी हुई अरबी को डालेंगे और गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। हम हाई फ्लेम पर अरबी को कंटिन्यू चलाते हुए 4 से 5 मिनट तक भूनेंगे। इसे अरबी का मॉइस्चर निकल जाएगा। हमें चलाते हुए 5 मिनट हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम लो मीडियम करेंगे और अरबी को ढककर पकाएंगे जब तक कि हमारी अरबी नरम ना हो जाए। हमें अरबी को पकाते हुए 8 से 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक करेंगे कि हमारी अरबी पकी या नहीं। और ये देखिए, हमारी अरबी 90% तक पकी है। इसे हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे। कढ़ाई में से एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेंगे और बाकी बचे तेल में हम तड़का लगाएंगे। हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और इन्हें हम 30 सेकंड तक भूनेंगे। अब हम इसमें लहसुन को कट कर डालेंगे और इसी के साथ हम 2 हरी मिर्च को भी कट कर डालेंगे और इन्हें हम 1 मिनट तक पकाएंगे। और इसके बाद हम इसमें बारीक कट कर 2 प्याज डालेंगे और प्याज को 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। जब जब तक कि हमारे प्याज का कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। इसके बाद हम इसमें टमाटर कट कर डालेंगे और इसे पकाएंगे। टमाटर डालना ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए, हमारा मसाला भुन गया है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। हम इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे।
और इसके बाद हम इसमें फ्राई की हुई अरबी डालेंगे और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमें लो मीडियम रखना है। और ये देखिए हमने सब्जी को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे मिलाएंगे। हम सब्जी को पाँच मिनट तक ढककर लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और बीच-बीच में इसे हम चलाते रहेंगे। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद हमारी सब्जी बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। आप इस सब्जी को रोटी या चपाती के साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाएं, इससे मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे।